Hello drama fans, welcome back to my channel. इससे पहले कि मैं एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करूं, it's a request to you all कि अगर आपने इसका पहला एपिसोड नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इसके साथ ही अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। प्लीज़ मेरे सब्सक्रिप्शन का टारगेट पूरा करवा दीजिए, सिर्फ एक क्लिक ही तो लगता है यार। I hope कि आप समझ जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा एक्सप्लेनेशन। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि फैंग ने प्रिंस जुनलिन का हाथ पकड़ लिया था और अपनी इस बेवकूफ़ाना हरकत पर वो शर्मिंदा होती है और सोचती है शायद मुझसे गलती हो गई। उधर जाइंट हॉक को हराने के लिए जियोकिन और उसकी लिटिल सिस्टर म्यू यान दोनों प्रिंस जुनलिन की हेल्प के लिए आगे आ जाती हैं। But giant hawk is really a hard nut to crack. उसको हराना इतना भी आसान नहीं है, लेकिन उसके बारे में ये बात फेमस है कि वो इंसानों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है। और अब प्रिंस चुनलिन अपनी पावर्स का यूज़ करता है और आकाशीय बिजली का इस्तेमाल करता है, जिसे वो जाइंट हॉक पर गिरा देता है, जिससे कि जाइंट हॉक कुछ समय के लिए लड़खड़ाकर नीचे गिर जाता है। फैंग और उसकी फ्रेंड प्रिंस की इस एक्शन को देखकर सोचने लगती है, यार प्रिंस तो सच में बहुत पावरफुल है। तभी एक साउंड होती है और वो साउंड जाइंट हॉक को फैंग की तरफ अट्रैक्ट कर देती है और अब जाइंट हॉक फैंग की तरफ बढ़ने लगता है, जिसे देखकर वो दोनों घबरा जाती हैं। अब जाइंट हॉक फैंग को अपने पंजे में पकड़ता है और उसे उड़ाकर वहां से ले जाता है। ये देखकर फैंग की फ्रेंड रोने लगती है। तो प्रिंस का एक फ्रेंड जिसका नाम भी फैंग जुन है, वो उसके साथ फ्लर्ट करना शुरू कर देता है। जाइंट हॉक के पंजे से फैंग को बचाने के लिए प्रिंस जुनलिन भी उसके पीछे जाता है। तो म्योयान अपनी सिस्टर से कहती है कि क्या हमें भी प्रिंस की हेल्प के लिए उनके पीछे जाना चाहिए। इस पर जियोकिन कहती है कि मुझे खबर मिली है कि जिंगझाओ सिटी पर ऑलरेडी कई जहरीले राक्षसों ने हमला कर दिया है और एक लड़की से कहीं ज़्यादा बेहतर है बचाना उन सभी लोगों को, इसलिए मैं पहले उन लोगों की हेल्प के लिए जाऊंगी। जियोकिन की ऐसी बातें सुनकर प्रिंस का फ्रेंड फैंग जुन कहता है कि मानना पड़ेगा, मिस जियो सच में अपने रूल्स को लेकर बहुत स्ट्रिक्ट है और वो लोगों की बहुत परवाह भी करती है, लेकिन फिर भी वो हमारे दोस्त प्रिंस के लिए एक परफेक्ट मैच नहीं है। ये सुनकर उसकी छोटी बहन म्योयान तुरंत कहती है कि मेरी बहन से ज़्यादा अच्छा प्रिंस के लिए कोई और हो ही नहीं सकता। दूसरी ओर फैंग जाइंट हॉक के पंजों में बहुत परेशान होती है और तभी उसके दिमाग में आता है कि इसके हाथों से मरने से अच्छा है मैं खुद ही मर जाऊं, और वो उसके पंजों से खुद को निकाल कर कूद जाती है। लेकिन वहां से जंप करने के बाद वो नीचे गिरने की बजाय एक पहाड़ी पर गिर जाती है और जाइंट हॉक वापस उसकी तरफ आने लगता है। इससे पहले कि जाइंट हॉक वापस से फैंग पर अटैक कर पाता, प्रिंस जुनलिन उन दोनों के बीच में आ जाता है। प्रिंस जमीन पर गिरी हुई फैंग को अपना हाथ देता है और उसे ऊपर उठाता है। इसके बाद फैंग उसके पीछे छिप जाती है। जाइंट हॉक उनकी तरफ धीरे धीरे बढ़ रहा होता है और फैंग धीरे धीरे अपने पैर पीछे करने लगती है और उसे पता ही नहीं चलता कि कब वो पहाड़ी से फिसलकर नीचे गिरने लगती है। प्रिंस उसे बचाने के लिए अपना हाथ देता है, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है और फैंग पहाड़ी से नीचे गिर जाती है। उसे बचाने के लिए प्रिंस भी उसके पीछे कूद जाता है।
इसके बाद प्रिंस फैंग तक पहुँच जाता है और उसे पकड़ लेता है और हवा में ही वो दोनों एक दूसरे के बहुत क्लोज आ जाते हैं। नीचे आते आते फाइनली वो दोनों एक नदी में गिर जाते हैं, जिससे कि फेंग तो बाहर निकल कर आ जाती है, लेकिन प्रिंस का कोई पता नहीं होता, क्योंकि प्रिंस पानी में डूब जाता है। एक्चुअली प्रिंस के साथ एक कंडीशन थी कि उसकी पावर्स पानी के अंदर काम नहीं करती थी और इसीलिए पानी के अंदर वो बिल्कुल यूजलेस था। फैंग की फ्रेंड बहुत घबरा जाती है और वो घबराई हुई उसकी माँ के पास जाती है और उसकी माँ को सब कुछ बताती है कि किस तरह एक बहुत बड़ा सा पक्षी फैंग को उठा कर ले गया है और ये सुनकर उसकी माँ बहुत घबरा जाती है। इसके बाद एक और सीन दिखाया जाता है जिसमें हमें मिलवाया जाता है यू मिंग से, जो कि डार्क नाइट कोर्ट के प्रिंस हैं। It means कि हमारी कहानी के विलन। फैंग जैसे तैसे प्रिंस को पानी से बाहर निकाल कर लाती है, लेकिन प्रिंस पूरी तरह बेहोश होता है। फैंग प्रिंस को होश में लाने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन उसकी सारी कोशिशें बेकार हो जाती हैं। तभी उसे एक और आइडिया आता है। वो प्रिंस को अपने मुँह से सांस देने की कोशिश करने लगती है, लेकिन जैसे ही वो प्रिंस के होठों तक पहुँचती है, उसके अंदर से आवाज़ आती है, नहीं नहीं नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकती। माना कि प्रिंस बहुत हैंडसम है, लेकिन मैं ऐसे किस करूँ? नो, नेवर। इसके बाद फैंग प्रिंस को उठाने का एक नया तरीका निकालती है और वो उसके गाल पर थप्पड़ लगाने लगती है, लेकिन इससे भी कुछ नहीं होता। इसके बाद उसकी आखिरी तरकीब काम आ जाती है। वो प्रिंस को उठाती है और उसके पेट को दबाकर पानी निकालने लगती है, जिससे कि प्रिंस सडनली होश में आ जाता है। दूसरी ओर डार्क नाइट कोर्ट का हेड यूमिंग को ऑर्डर देता है कि सेलेस्टियल फ्रूट पक चुका है और हमने अपने जितने भी लोगों को उस फ्रूट को लेने के लिए भेजा था, उन सभी को जायंट हॉक ने घायल कर दिया है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम ये काम करो। तुम्हें किसी भी हाल में जुनवू क्लैन को जीतने नहीं देना है, वरना ये हमारे लिए बहुत ही इंसल्ट की बात होगी। तो यूमिंग कहता है कि ये मेरे लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, जुनवू क्लैन से सिर्फ एक ही इंसान है और वो है प्रिंस जुनलिन, और उसे हराना मेरे लिए बहुत आसान है। उधर होश में आने के बाद प्रिंस लगातार फैंग को देखने लगता है। तो फैंग कहती है, तुम मुझे ऐसे क्यों घूर रहे हो? तो प्रिंस कहता है कि मैं देख रहा था कि तुम्हारी आंखें बदसूरत नहीं है, लेकिन मुझे आश्चर्य होता है कि इतनी खूबसूरत आंखें इतने बदसूरत चेहरे पर कैसे आ सकती हैं। ये सुनकर फैंग चिढ़ जाती है और कहती है कि तुम कैसे प्रिंस हो, तुम्हें अच्छे बुरे का अंतर भी नहीं पता। मुझे तुम्हारे साथ नहीं जाना है, तुम अपने रास्ते जाओ, मैं अपने रास्ते जाती हूँ। और ऐसा बोलकर फैंग वहाँ से जाने लगती है। तो प्रिंस उसे रोकता है और कहता है कि कहाँ जा रही हो, तुम्हें शायद पता नहीं, लेकिन अभी हम फ्रोजन फॉरेस्ट के डीप में हैं और साधारण इंसानों के लिए यहाँ से बाहर निकलना आसान नहीं। और फैंग सोचती है कि ओह, तो ये फ्रोजन फॉरेस्ट है, इसका मतलब प्रिंस भी यहाँ सेलेस्टियल फ्रूट के लिए ही आया है, मुझे इसके साथ रहना चाहिए, क्या पता मुझे भी फ्रूट मिल जाए। और वो बेचारी ना चाहते हुए भी झक मार के प्रिंस के पीछे पीछे चलना स्टार्ट कर देती है। दूसरी ओर फैंग की फ्रेंड उसकी माँ को लेकर ओल्ड मैन बा के पास जाती है और उसे बताती है कि किस तरह फैंग को एक बड़ा सा पक्षी उठा कर ले गया है। तो ओल्ड मैन बा उन्हें बताता है कि चिंता की कोई बात नहीं है, वो जरूर जाइंट हॉक होगा जो सेलेस्टियल फ्रूट को गार्ड करता है और वो मनुष्यों को कोई भी हानि नहीं पहुंचाता। और वो फैंग की माँ को विश्वास दिलाता है कि प्रिंस भी फैंग के पीछे गए हैं, चिंता मत करो, फैंग बहुत जल्द खतरे से बाहर होगी।
फ्रोजन फॉरेस्ट के अंदर चलते चलते फैंग को ठंड लगने लगती है और उसे छींकें आनी शुरू हो जाती हैं। तो प्रिंस उसे कहता है कि ये एरिया नॉर्थ डायरेक्शन में आता है और यहाँ कभी भी सनशाइन नहीं पहुँचती है, तो it's obvious कि यहाँ बहुत ठंडा रहता होगा और तुम जैसे नॉर्मल लोगों के लिए तो इस ठंड को बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल है। फिर प्रिंस का पीछा करते हुए फैंग को एक झटका लगता है और वो प्रिंस के बेहद करीब आ जाती है। प्रिंस उसे गुस्से में देखने लगता है और कहता है कि मुझसे बार बार चिपकना तुम्हारी आदत बन चुकी है। तभी फैंग को एक अजीब सी खुशबू आने लगती है और वो प्रिंस से पूछती है कि हवा में इतनी खुशबू क्यों है। तभी उसे याद आता है कि वो लोग चलते चलते ब्लड बीज यानी कि खून चूसने वाली मक्खियों के इलाके में आ गए हैं। तभी वो बीज वहाँ अटैक कर देती हैं और फैंग उनसे बचने के लिए प्रिंस के कपड़ों में जाके छिप जाती है। प्रिंस सोचने लगता है कि ये लड़की इतने छोटे से इंसेक्ट से भी खुद को नहीं बचा सकती। फिर वो अपने हाथ से थोड़ी सी एनर्जी उसके अंदर ट्रांसफॉर्म कर देता है और वहाँ से चला जाता है। फैंग चिल्लाती रह जाती है कि रुको, तुम मुझे इस तरह अकेला छोड़कर नहीं जा सकते। उन बीज से बचने के लिए फैंग एक पेड़ पर चढ़ जाती है, जहाँ उसे ग्रास रॉयल जेली दिखती है और वो सोचती है कि अगर मैं इस रॉयल जेली को खा लूँ तो मेरी एनर्जी बहुत बढ़ जाएगी। और वो उस जेली को ले लेती है और वहाँ से भागने लगती है, लेकिन तभी उस जेली को लेते ही मधुमक्खियाँ उसका पीछा करने लगती हैं। तभी वहाँ प्रिंस का फ्रेंड फेंगजुन आता है। वो अपने फ्रेंड से एक मेडिसिन जैसा कुछ निकालता है जिससे कि सारी ब्लड बीज वहाँ से भाग जाती हैं। इसके बाद फैंग प्रिंस के फ्रेंड को धन्यवाद देती है, लेकिन तभी उसका ध्यान जाता है कि फेंगजुन के हाथों से थोड़ा सा ब्लड निकलने लगा है। क्योंकि फैंग मेडिकल एक्सपर्ट थी, इसलिए वो उसके हाथों पर एक दवा लगा देती है और फिर वो अपने साथ लाई हुई रॉयल जेली को खा लेती है, जिससे कि उसे ठंड और डर लगना बंद हो जाता है। चलते चलते प्रिंस को फैंग का ध्यान आता है। वो एक पत्ती तोड़ता है और उस पर अपना ब्लड गिरा देता है और सोचता है कि ऐसा करने से फैंग की एनर्जी इंक्रीज हो जाएगी, जिससे कि वो इस फ्रोजन फॉरेस्ट में भी सर्वाइव कर सकेगी। उधर प्रिंस का दूसरा दोस्त जुआन यी पहले दोस्त फेंग जुन को ढूंढते ढूंढते उसके पास पहुंच जाता है और गुस्सा करते हुए उससे कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो। तो फेंग जुन फेंग की तरफ इशारा करते हुए कहता है कि मैंने इस लड़की को बचाया है। इसके बाद वो फेंग से उसका नाम पूछता है तो फेंग अपना नाम फेंग व्यू की जगह फेंग जियाओ बताती है। लेकिन जुआन यी को फेंग कुछ पसंद नहीं आती और वो कहता है कि इसे जल्दी ही यहाँ से चलता करो, क्योंकि उसे डर होता है कि हो सकता है ये लड़की कोई स्पाई हो। तभी वहाँ प्रिंस जुनलिन आ जाता है और वो फैंग से पूछता है कि क्या तुम्हें ठंड नहीं लग रही है। तो प्रिंस को पता चलता है कि फैंग रॉयल जेली खा चुकी है और इसीलिए अब वो सेफ है। तभी म्यूयान कहती है कि इस लड़की को हमें यहीं छोड़ देना चाहिए, क्योंकि हम इसे अपने मिशन में अपने साथ नहीं रख सकते। तो फैंग कहती है कि आप लोग ऐसा कैसे कर सकते हो, आप लोग तो कल्टीवेटर्स हो और मैं एक साधारण इंसान हूँ। मैंने सुना है कि कल्टीवेटर्स तो सबकी मदद करते हैं। ये सुनकर फेंगजुन फैंग को सपोर्ट करता है और प्रिंस फेंगजुन से कहता है कि ठीक है, क्योंकि तुम इसे सपोर्ट करना चाहते हो इसलिए अगर कुछ भी गलत हुआ तो जिम्मेदारी तुम्हारी होगी।
म्यूयान सोचती है कि इस लड़की को आए हुए अभी कुछ समय भी नहीं हुआ है और उसने इतनी जल्दी फेंगजुन का दिल भी जीत लिया। ज़रूर ये कोई जादू टोना जानती होगी। दूसरी ओर डार्क नाइट कोर्ट का यू मिंग जाइंट हॉक को हराने के लिए निकल पड़ता है और अपनी पूरी शक्ति लगाकर उसे हराने की कोशिश करता है। उधर म्यूयान फैंग से कहती है कि पहले तुमने जाइंट हॉक से खुद को पकड़वाया और फिर प्रिंस को अपने पीछे पीछे भगाया और अब तुम उनके साथ हो, तुम चाहती क्या हो? तो फैंग कहती है, मैं क्या चाह सकती हूँ? ये जगह कितनी खतरनाक है, मैं क्या अपनी मर्ज़ी से यहाँ आई हूँ? मैं तो खुद यहाँ से निकलना चाहती हूँ और इसीलिए तुम लोगों को फॉलो कर रही हूँ। इसके बाद म्यू यान प्रिंस के पास जाती है और उसके सामने अपनी बहन की रामायण गाने लगती है कि मेरी बहन यंग कल्टीवेटर्स में नंबर थर्ड आई है और वो बहुत ही टैलेंटेड है, लेकिन प्रिंस उसकी किसी बात पर कोई ध्यान ही नहीं देता। अब फेंगजुन म्यूयान से कहता है कि तुमने कहा कि तुम्हारी बहन थर्ड रैंक आई है तो इसका मतलब पहला रैंक प्रिंस जुनलिन का होगा और सेकंड रैंक जोएन यी का। तो म्यूयान बताती है कि नहीं, second rank dark knight court के यू मिंग का है। फिर म्यूयान कहती है कि मेरी बहन मिस्टर जियो की सबसे टैलेंटेड स्टूडेंट्स में से एक है और अच्छा है कि उन्होंने अपनी सारी विद्याएँ मेरी बहन को सिखाई हैं, ना कि उस दूसरी लड़की को। तो फेंगजुन पूछता है कि तुम किस दूसरी लड़की की बात कर रही हो? तो म्यूयान कहती है कि वही फेंग व्यू और कौन? और उसके मुँह से अपना नाम सुनकर फेंगव्यू को अचानक खांसी आ जाती है। फेंगव्यू का नाम सुनकर फेंगजुन प्रिंस के पास जाता है और उससे कहता है कि जुन, तुम कहा करते थे ना कि बचपन में फेंगव्यू बहुत गॉर्जियस थी और तुम उससे शादी करना चाहते थे? तो ये सुन के फेंगव्यू सोचने लगती है कि ओ, तो प्रिंस मुझे पसंद करता था और मैं ऐसे गलत समझ रही थी। तभी प्रिंस अपने बचपन के बारे में सोचने लगता है, जब ये सब छोटे बच्चे थे और किस तरह प्रिंस जुनलिन और फेंग व्यू एक दूसरे का हाथ पकड़कर घूमते रहते थे। फेंगजुन भी फेंग को पसंद करता था, लेकिन प्रिंस हमेशा यही कहा करता था कि फेंग सिर्फ़ मुझसे शादी करेगी। तब फेंग व्यू जिन लुन और फेंग जुन दोनों से कहती है कि तुम दोनों मुझसे शादी करना चाहते हो ना? तब जॉन जी ने कहा था कि एक लड़की को उसी से शादी करनी चाहिए जो उसकी सारी बातें मानता हो। ये बच्चे आपस में बात कर ही रहे होते हैं कि तभी वह फेंग व्यू की माँ आ जाती है और फेंग व्यू अपनी माँ से कहती है कि माँ, मैं प्रिंस जिन लुन से शादी करना चाहती हूँ। इसी के साथ ये छोटा सा फ्लैशबैक खत्म हो जाता है, जो कि प्रिंस अपने मन में सोच रहा था। तभी वह म्यू यान आ जाती है और कहती है कि हो सकता है फेंग व्यू बहुत सुंदर रही हो, लेकिन अब उसकी और प्रिंस की एंगेजमेंट कैंसिल हो चुकी है और मैंने सुना है कि प्रिंस अब किसी और लड़की के बारे में सोचना चाहते हैं, है ना प्रिंस? लेकिन प्रिंस म्यूयान की सभी उम्मीदों पर यह कहकर पानी फेर देता है कि ये सब एक अफवाह है। तो ये सुनकर फेंग व्यू के मन को कहीं ना कहीं बहुत ठंडक पहुँचती है कि प्रिंस किसी और लड़की के बारे में नहीं सोचना चाहता। फिर फेंगजून प्रिंस जून से पूछता है कि इसका मतलब तुम आज भी फेंग से प्यार करते हो, है ना? या तो फिर फेंग व्यू तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करती होगी, तुम्हारे लिए पागल होगी और इसीलिए तुमने उसे हर्ट नहीं किया, है ना?
ये सुनकर फेंगवी सोचती है कि मैं और पागल, वो भी इसके लिए, ये क्या बकवास है। म्यूयान जिसको ये सब बातें पसंद नहीं आ रही थी, वो कहती है कि वो चाहे कैसी भी हो, लेकिन अब वो अपना कल्टीवेशन खो चुकी है और पूरी तरह से बेकार है। ये सुन के फेंगव्यू अपने मन में सोचने लगती है कि मैंने इसका क्या बिगाड़ा है जो ये मेरे बारे में उल्टी सीधी बकवास करती रहती है। एक बार मुझे सेलेस्टियल फ्रूट मिल जाए, फिर मैं इसे दिखाती हूँ कि मैं कितनी पावरफुल हूँ। उधर यूमिंग के हाथ से जाइंट हॉक निकल जाता है और उसके लोग उसे समझाते हैं कि अभी हम लोग बहुत घायल हैं और हमें कुछ समय के लिए इंतज़ार करना चाहिए और वापस यहाँ आना चाहिए। लेकिन यूमिंग को उसकी ये बात पसंद नहीं आती और वो उसका गला पकड़ते हुए कहता है कि तुम्हें क्या लगता है मैं प्रिंस जुन को हरा नहीं सकता? मैं दुनिया को दिखाना चाहता हूँ कि मैं सबसे ज़्यादा पावरफुल यंग कल्टीवेटर हूँ। उधर प्रिंस सबसे कहता है कि हमें रात यहीं गुजारनी होगी और कीड़ों मकोड़ों को खुद से दूर करने के लिए हमें लकड़ियों की ज़रूरत होगी, इसलिए तुम सब लकड़ियाँ ढूंढ कर लाओ। वो सभी फॉरेस्ट में लकड़ियाँ ढूंढ रहे होते हैं कि तभी म्यूयान के दिमाग में एक शातिर आइडिया आता है और वो अचानक खुद से ही नीचे गिर जाती है और फैंग की तरफ देखकर उस पर इल्ज़ाम लगाती है कि तुमने मुझे धक्का क्यों मारा। उसे देखकर फैंग सोचने लगती है कि यार ये कितनी बड़ी झूठी है, मैंने कब मारा इसे। और इसी के साथ आज का एपिसोड ख़त्म होता है। तो आपको ये एपिसोड कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले एपिसोड में। Till then tata bye bye sayonara.